रास्ते का पत्थर एक राजा था उसे अपनी प्रजा से बहुत प्यार था वह प्रजा की भलाई का सदा ध्यान रखता था राजा दयालू और न्याय प्रिय था एक दिन राजा भ्रमण के लिए निकला अचानक उसे ठोकर लगी उसने देखा कि रास्ते में एक बड़ा भारी पत्थर पड़ा है कई लोग उसी रास्ते से आ जा रहे हैं राजा ने सोचा ना जाने यह पत्थर कितने दिन से यहां पड़ा है देखता हूँ इसे कौन यहां से हटाता है राजा पास ही एक पेड़ के पीछे छिप गया थोड़ी देर में राजा को एक किसान दिखाई दिया वह अपने हल बैल लेकर उसी रास्ते पर आ रहा था किसान ने पत्थर को देखा और अपने बैलों को मोड़ कर आगे निकल गया किसान के जाने के बाद एक दूध वाला डिब्बे में दूध लेकर उधर से निकला उसने पत्थर नहीं देखा और ठोकर खाकर गिर पड़ा दूध वाले के घुटने पर चोट लगी और सारा दूध बह गया वह बड़ी मुश्किल से उठा और बड़बडाता हुआ बोला रास्ते में इतना बड़ा पत्थर पड़ा हुआ है और कोई उसे हटाता नहीं मेरा इतना दूध गिर गया अब मैं ग्रहकों को क्या दूँगा दूध वाला लंगड़ाता हुआ अपने रास्ते चला गया उसने भी पत्थर नहीं हटाया जैसे ही राजा पेड़ के पीछे से निकला उसे घोड़े की टाप सनाई दी वह फिर पेड़ के पीछे छिप गया इतनी में घोड़ा पत्थर के पास आ गया राजा ने देखा घोड़े पर एक सिपाही बैठा है वह मस्ती से गा रहा है अचानक घोड़े को पत्थर से ठोकर लगी घोड़ा पीछे हाटा सिपाही गिरते गिरते बचा उसने नीचे देखा और उचे स्वर में बोला मैं कई दिन से इस पत्थर को यहां पड़ा हुआ देख रहा हूँ पर कोई इसे हटाता नहीं यहां के लोग बहुत आलसी हैं सिपाही ने अपना घोड़ा आगे बढ़ाया और दूर निकल गया कुछी देर में एक बुढ़ा आदमी अपने सिर पर फलों की टोकरी लिये आया और पत्थर से ठोकर खाकर गिर पड़ा उसके सारे फल रास्ते में बिखर गए तभी एक लड़का दोड़ता हुआ आया और बुढ़े को उठाते हुए बोला बाबा कहीं चूट तो नहीं रगी नहें बेटा पर मेरे फल बुढ़े ने कहा आप यहीं रुकिए मैं अभी फल उठाकर टोकरी में रख देता हूँ लड़के ने कहा उसने फल उठाकर व्रद्ध की टोकरी में रख दिये ये चीते रहो बालक को आशीरवाद देते हुए व्रद्ध चला गया लड़के ने इधर उधर देखा और फिर रास्ते से पत्थर हटाने लगा पत्थर थोड़ा सा हिला और फिर अपनी जगह आ गया यड़के ने फिर प्रयत्न किया पर पत्थर नहीं हिला उसने इधर उधर देखा और फिर पत्थर को हटाने का प्रयत्न करने लगा अचानक पत्थर हिला लड़के ने देखा कि एक आदमी उसकी सहायता कर रहा है दोनों ने मिलकर जोर लगाया और पत्थर को रास्ते से हटा कर एक ओर कर दिया उस आदमी ने पूछा बेटा तुम कौन हो लड़के ने कहा मैं शंकर हूँ इसी गाव में रहता हूँ दूसरे दिन शंकर पाठशाला पहुँचा उसके मुख्य अध्यापक ने सभी विद्यार्थियों के सामने उसकी प्रशंसा की उन्होंने बताया के शंकर को राजा ने पुरसकार दिया है कठिन शब्द न्याय प्रिय न्याय प्रिय भ्रह्मान व्रिद्ध विद्यार्थियों ग्राहक मुख्य आशीर्वाद प्रशंसा